नमस्कार, मैं नंदराम पालीवाल, सहाचार्य राजनीति विज्ञान, बाबू शोभाराम राजकीय कला महाविद्यालय अलवर। आज इस वीडियो में हम राजनीतिक विचारधाराओं के का अर्थ पर समझने की कोशिश करेंगे कि इसका क्या अर्थ है, इसकी क्या परिभाषा और इन राजनीतिक विचारधाराओं के क्या लक्षण हैं। वर्तमान युग विचारधाराओं का युग है। आज प्रत्येक राष्ट्र किसी न किसी विचारधारा से जुड़ा हुआ है। विचारधाराओं को समझे बिना राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के स्वरूप को नहीं समझा जा सकता। राष्ट्रीय राजनीति में शासन का संचालन करने वाले राजनीतिक दलों का अंतर विचारधारा के आधार पर ही किया जाता है। इसी प्रकार अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में राज्यों की विदेश नीति को विचारधारा के परिप्रेक्ष्य में ही समझा जा सकता है। इस प्रकार विचारधारा समस्त राजनीतिक का आधार है। विचारधारा शब्द का प्रयोग दो अर्थों में किया जाता है। पहले अर्थ में राज विचारधारा विचारों एवं विश्वासों का एक ऐसा समुच्चय है जो एक सुनिश्चित विश्व दृष्टि पर आधारित हो और अपने को अपने आप में पूर्ण मानता हो। यह संसार की सारी वास्तविकता की व्याख्या का आधार प्रदान करने का दावा करती है। इस अर्थ में विचारधारा मनुष्य की प्रकृति के बारे में कुछ मान्यताएँ लेकर चलती है और उनके आधार पर मानव इतिहास का एक सिद्धांत, आचरण की एक नैतिक नियमावली और कर्म का कार्यक्रम पेश करती है। दूसरे अर्थों में विचारधारा को अपने राजनीतिक उद्देश्य छिपाने का एक आवरण कहा जा सकता। इस अर्थ में औचित्यपूर्णता या वैधता प्राप्ति के लिए विभिन्न विचारधाराओं की रचना और प्रचार किया जाता है। विचारधारा शब्द का अंग्रेजी पर्यायवाची आइडियोलॉजी आइडियोलॉजी जिसका पहली बार प्रयोग 23 मई सत्रह सौ सत्तानवे को एक फ्रेंच सिद्धांतवेत्ता डेस्टूर डी ट्रेसी द्वारा किया गया था। इस शब्द से उसका तात्पर्य विचारों से था, एक ऐसा विज्ञान जिसमें एकदम नई सामाजिक और आर्थिक व्यवस्था का आधार बनने की सामर्थ्य हो। आजकल विचारधारा एक प्रकार का राजनीतिक सिद्धांत है, यदि हम इसका व्यापक अर्थ लेते हैं तो, जो किसी राजनीतिक व्यवस्था का और साथ ही उन मूल्यों और आदर्शों का समर्थन करती है जो इसे मानव मन की अंतिम निकटता के रूप में एक आदर्श व्यवस्था के साथ में बनाए रखते हैं और यह दावा करते हैं कि यह अंतिम रूप तक उसे प्राप्त करने का प्रयास करती है।
वेबस्टर शब्दकोश में विचारधारा को विचारों का विज्ञान बताया गया। यह भी कहा गया है कि राजनीतिक सामाजिक कार्यक्रम बनाने वाले एकीकृत कथनों, सिद्धांतों और लक्ष्यों से विचारधारा बनती है। प्राय इनका निहितार्थ झूठा प्रचार फैलाना है, जैसे जर्मनी में नाजी विचारधाराओं को प्रभावी बनाने के लिए फासीवाद को संशोधित किया गया। नेपोलियन युग में इसका अभिप्राय किसी प्रकार का गणतंत्र क्रांतिकारी विश्वास हो गया, ऐसा विश्वास जिसे नेपोलियन स्वयं अपना विरोधी कहता था। लेकिन जिसे मार्क्स और एंजल्स विचारधारा कहते हैं, उसमें केवल ज्ञान या राजनीति का सिद्धांत ही नहीं, बल्कि आध्यात्म की आचार शास्त्र, धर्म और वास्तव में चेतना का रूप शामिल है, जो किसी सामाजिक वर्ग के मूल रुझानों या प्रतिबद्धताओं को अभिव्यक्त करता है। अपने व्यापकतम अर्थ में विचारधारा शब्द विचारों का एक ऐसा पुंज है जिसमें प्रचलित व्यवस्था में किसी प्रकार के परिवर्तन से लेकर समाज के संपूर्ण कायाकलाप, कायाकल्प का आह्वान तक सभी शामिल होता है। इसमें विचारों के अन्य समुच्चय की निंदा और दूसरे समुच्चय को औचित्य प्रदान किया जाता है कि आलोचक किसी विशेष प्रकार की विचारधारा को यूटोपिया या मिथ्या चेतना कह सकता है। ये विचार किसी तथ्य की व्याख्या या किसी तर्क के औचित्य या किसी सत्य की तलाश या किसी आस्था की अभिव्यक्ति के रूप में भी हो सकते हैं। सी बी मैकफर्सन के अनुसार उन्होंने कहा है कि मैं विचारधाराओं को प्रकृति, समाज और इतिहास में मनुष्य की स्थिति के बारे में विचारों का व्यवस्थित पुंज समझता हूँ। इस दृष्टि से उदारवाद, अनुदारवाद, लोकतंत्र, मार्क्सवाद, राष्ट्रवाद आदि सभी विचारधाराएं हैं। विचारधारा में विभिन्न अनुपात में तथ्य और इतिहास की व्याख्या, मांगों का औचित्य और आस्था या विश्वास के तथ्य पाए जाते हैं। ये राजनीतिक सिद्धांतों और राजनीतिक दर्शनों से प्रभावित होते हैं। वे किसी प्रभावी राजनीतिक आंदोलन और इसलिए किसी क्रांति के लिए आवश्यक है, क्योंकि वे मांग करके मांग को समर्थन देने और वैधता प्रदान करने के तिहरे कार्य करते हैं। विचारधारा के बारे में सबसे महत्वपूर्ण लक्षण इसका कार्यान्मुख स्वरूप है। राजनीतिक विचारधारा की वैधता इसके क्रियान्वयन निहित है। फ्रैंक ठाकुरदास के शब्दों में राजनीतिक विचारधारा की क्षमता इसके अनुप्रयोग में निहित है।
राजनीतिक विचारधारा राजनीतिक व्यवस्था को बनाए रखने वाली वैचारिक व्यवस्था ही है। क्योंकि राजनीतिक विचारधारा राजनीतिक विचारों से जुड़ी हुई अवधारणा है और राजनीतिक विचार राजनीतिक व्यवस्था के इर्द गिर्द घूमने वाले लोगों के विचार है। अतः जब ये राजनीतिक विचार स्पष्ट और व्यवस्थित रूप धारण कर लेते हैं तो इन्हें राजनीतिक विचारधारा कहा जाने लगता है। इसलिए कार्ल जे फ्रेडरिक ने इसे विचारों की सक्रियता संबंध पद्धतियाँ कहा है। इस दृष्टि से विचारधारा राजनीतिक व्यवस्थाओं के स्थायित्व अथवा उसमें परिवर्तन अथवा उनकी रक्षा से संबंधित विचारों का पुंज होती है। मैक्स फर मैक्स फर्सन के अनुसार राजनीतिक विचारधारा द्वारा वैधता प्राप्त करने का एक उपकरण है। रॉबर्ट डाहल ने कहा कि राजनीतिक विचारधारा स्थापित विचारों और विश्वासों का संगठित रूप है। इसी प्रकार मोस्का ने राजनीतिक विचारधारा को राजनीतिक सूत्र कहा है। सोरेल ने इसे सामाजिक एवं राजनीतिक मिथक के रूप में ग्रहण किया है। वे लिखते हैं, राजनीतिक विचारधारा आर्थिक, सामाजिक एवं राजनीतिक मूल्यों एवं लक्ष्यों से संबंधित उन विचारों का निकाय है जो उन मूल्यों को प्राप्त करने के लिए कार्यों की योजना या रूपरेखा प्रस्तुत करता है। अब हम चर्चा करेंगे राजनीतिक विचारधारा के लक्षण। मानव जीवन में विचारों का विशिष्ट महत्व है। विचारों ने ही व्यक्ति को कार्य करने के लिए प्रेरित किया है और उसे विकास के मार्ग पर आगे बढ़ने के लिए उद्वेलित किया। जब विचारों का संबंध राजनीतिक व्यवस्था से हो जाता है तो राजनीतिक विचारधारा अस्तित्व में आती है। जब किसी राजनीतिक समाज में लोगों की राजनीतिक आस्थाओं और विश्वासों को जन स्वीकृति के आधार पर वैधता प्राप्त हो जाए तो वे आस्था और विश्वास राजनीतिक विचारधारा का रूप धारण कर लेते हैं। राजनीतिक विचारधारा के कुछ लक्षण हैं जो ये हैं, जैसे आपके स्क्रीन में दिख रहा है, राजनीतिक विचारों का समुच्चय। राजनीतिक विचारधारा राजनीतिक विचारों का एक ऐसा पुंज है जो सामाजिक जीवन के विभिन्न क्षेत्रों के बारे में तर्कसंगत व्याख्या प्रस्तुत करती है। यह विचारों, मतों, मूल्यों और दृष्टिकोणों के संगठन की द्योतक है। मनुष्य और समाज के बारे में एक चिंतन पद्धति है।
अगला, राजनीतिक व्यवस्था की क्रियात्मकता का कार्यक्रम। राजनीतिक विचारधारा कोरा विचारों का समुच्चय ही नहीं होता, अपितु एक तरह से विचारों की क्रियात्मकता का कार्यक्रम है। प्रेस्टन किंग ने कहा है कि राजनीतिक विचारधारा का महत्व इसके अनुप्रयोग में निहित है। यह प्रत्यक्ष राजनीतिक कार्यवाही के लिए एक मार्गदर्शक है। प्रतिबद्धता। राजनीतिक विचारधारा का मतलब आस्थाओं के व्यवस्थाबद्ध संग्रह से है। ऐसे विचार जिन्हें कोई अपना लेता है, राजनीतिक विचारधाराओं के आधार पर ही लोगों की प्रतिबद्धता को समूहबद्ध किया जाता है। विचारों का समुच्चय होने के नाते आस्था एवं प्रतिबद्धता से विलग होने पर विचारधारा जीवित नहीं रह सकती है। मैकफर्सन के अनुसार राजनीतिक विचारधारा वे समूह होते हैं जिन्हें लोग ग्रहण करते हैं। अधिकांश लोग किसी राजनीतिक समूह के साथ तादात्म्य या अतादात्म्य करके कोई विचारधारा प्राप्त करते हैं। राजनीतिक प्रश्नों के निर्धारण की क्षमता। राजनीतिक विचारधारा इन प्रश्नों का समाधान करते कि शासक कौन होंगे, शासकों का चयन कैसे किया जाएगा, किन सिद्धांतों के आधार पर शासन करेंगे। राजनीतिक व्यवस्था को वैधता प्रदान करना। राजनीतिक विचारधारा ऐसा उपकरण है जो नेताओं को राजनीतिकरण में भाग लेने के लिए अनुप्रेरित करता है या वे अपने राजनीतिक व्यवस्था को वैधता का स्वरूप प्रदान करते हैं। वे अपने राजनीतिक विरोधियों को विचारधारा रूपी छड़ी से ही पीटने का प्रयास करते हैं। इस प्रकार संक्षेप में ये कह सकते हैं कि राजनीतिक विचारधारा राजनीतिक यथार्थ की विवेचक और उसकी क्रियात्मकता की रूपरेखा होती है। यह राजनीतिक विचारों, उद्देश्य और प्रयोजनों का मुखरित समुच्चय है जो राजनीतिक व्यवस्था के सदस्यों को अतीत की व्याख्या, वर्तमान का विश्लेषण और भविष्य का दृष्टिकोण पेश करती है। राजनीतिक विचारधारा में तर्क होता है और उनका उद्देश्य अपने अपने विचारों से सहमत कराना और विरोधी विचारों का प्रतिकार करना होता है। यह राजनीतिक व्यवस्था में राजनीतिक सत्ता के वितरण के स्वरूप का ही निर्धारक होती है। यह राजनीतिक व्यवस्था की वैधता का आधार व मानदंड निर्धारित करती है। राजनीतिक विचारधारा अव्यवस्थित मांगों को अधिक संगत प्रतिरूप में एकत्रित करके व्यवस्था तथा समन्वय को जन्म देती है। इन सबसे ऊपर वे सार्थक और संबद्धता का मापदंड प्रस्तुत करते हैं। ऐसा मापदंड जिससे राजनीतिक आकांक्षाओं तथा कार्यों की परीक्षा ली जाती है। आधुनिक समय में राजनीतिक समाजों का आधार ही राजनीतिक विचारधारा है। धन्यवाद।